विपक्षी इंडिया गठबंधन को एक के बाद एक झटका लग रहा है। बिहार के सीएम नीतीश कुमार पहले ही इंडिया गठबंधन का साथ छोड़ चुके हैं। इसके बाद तृणमूल Congress प्रमुख ममता बनर्जी भी बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी है और अब आम आदमी पार्टी ने कहा है कि उनकी पार्टी पंजाब की सभी तेरह लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा करेगी। आपकी ओर से यह साफ कर दिया गया है कि पंजाब में Congress के साथ कोई गठबंधन नहीं होगा। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि इंडिया गठबंधन फिलहाल झटकों के दौर से गुजर रही है। आइए हमारे इस खास रिपोर्ट में जानते हैं उदय से पहले ही अस्त होते दिख रहे विपक्षी इंडिया गठबंधन का आम आदमी पार्टी ने भी क्यों छोड़ा साथ। दरअसल लोकसभा चुनाव से ठीक पहले आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविन्द केजरीवाल लगातार पंजाब के दौरे पर हैं। राज्य में अपने दौरे के दौरान दिल्ली के सीएम मुख्यमंत्री भगवंत मान के साथ अलग-अलग सरकारी योजनाओं की शुरुआत कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी के दोनों मुख्यमंत्री मतदाताओं से वोट के रूप में आशीर्वाद भी मांग रहे हैं। इस बीच उन्होंने पंजाब के खन्ना में भाषण के दौरान अरविन्द केजरीवाल ने ऐलान किया कि आम आदमी पार्टी अगले पंद्रह दिनों में पंजाब की तेरह और चंडीगढ़ की एक लोकसभा सीट मिलाकर चौदह लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर देगी। अरविन्द केजरीवाल ने कहा कि आज से दो साल पहले आपने हमें बहुत बड़ा आशीर्वाद दिया था और पंजाब में एक सौ सत्रह में से बानवे सीट जिताई थी। आज आपसे हाथ जोड़कर एक और आशीर्वाद मांगने आए हूं। उसी तरह भारी बहुमत से आम आदमी पार्टी को यह चौदह सीटें आपको जितानी है और झाड़ू लगानी है। आप हमारे हाथ जितने मजबूत करोगे उतनी ताकत से हम काम करेंगे, पूरी जिंदगी आपकी सेवा करेंगे। आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन के लिए राज्य दर राज्य मुश्किलें पैदा हो रही हैं। आगामी लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी दलों का ये गठबंधन बिखर चुका है। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी, बिहार में नीतीश कुमार और उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव पहले ही अपना रुख स्पष्ट कर चुके हैं। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने सोलह सीटों का ऐलान भी कर दिया है और अब पंजाब आम आदमी पार्टी ने साफ कर दिया है। हालांकि Congress पार्टी अभी भी इंडिया गठबंधन की एकजुटता और जीत का दावा कर रही है। इंडिया गठबंधन कितना एकजुट है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन कमजोर होते इंडिया गठबंधन पर आपकी क्या है राय, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.